अधिकतर लोग सुभा नाश्ते के समय अंडे का अलगलग तरीकों से सेवन करते हैं अंडे को सेहक के लिए काफी हेल्दी माना जाता है लेकिन सवाल उठता है कि क्या प्रग्नेंसी के दोरान अंडे का सेवन किया जा सकता है मा बनने वाली बहुत सी महिलाओं के मन में ये सवाल जरूर आता है कि क्या उनके लिए अंडे खाना सेफ होता है या नहीं तो चलिए आपको बताते हैं जब भी कोई महिला प्रग्नेंट होती है तो डॉक्टर ऐसी चीजों की लिस्ट बनाता है जिन्हें प्रग्नेंसी के दोरान नहीं खाना चाहिए इस लिस्ट में कच्ची और आधी पके होई चीजों को शामिल किया जाता है कच्ची और आधी पकी हुई चीजों में बैक्टीरिया होने के चांसेश काफी जादा होती है जो गर्बवती महीला और उसके होने वाले बच्चे की सिहत को नुक्सान पहुंचा सकती है आमतोर पर नॉर्मल लोग इन कच्ची या आधी पके हुई चीजों का सीवन आसानी से कर सकते हैं क्योंकि इनका इम्यून सिस्टम काफी मजबूत होता है लेकिन गर्बवती महिलाओं के साथ ऐसा नहीं है रगनंसी के दोरान महिलाओं का इम्यून सिस्टम काफी कमजोर हो जाता है रगनंसी में अंडा खाना महिलाओं के लिए बिलकुल सुरक्षित माना जाता है लेकिन ध्यान रहे कि अंडा पूरी तरह से पका हुआ हो इस दोरान आधे पके हुई अंडे का सीवन करने से बचे। आपको शायद इस बात का पता होगा कि अंडे खाने से सालमो नेला नामक बिमारी होने का खत्रा काफी जादा रहता है, जो आपके और आपके बच्चे के लिए काफी खतरनाक साबित हो सकता है। इसके लावब डॉक्टर्स म्योनीस का सीवन करने के लिए भी मना करते हैं, क्योंकि इसमें अंडे का इस्तमाल किया जाता है। अंडे में अने को गुड़ पाएं चाते हैं, बहुत से लोग अंडे को पूरा पका कर खाते हैं, जब भी कुछ लोगों को आधा पका हुआ अंडा खाना पसंद होता है, जबकि बहुत से देशों में कच्चे अंडे के पीले भाग को पके हुए खाने में मिक्स करके भी ख तो प्रेग्नेंसी के दौरान अंड़ा खाने से पहले उसे अच्छी तरह से पकाएं। ध्यान रहे कि अंड़े का पीला भाग बहने वाला ना हो। वहीं अंड़े में पोशक ततू पाय जाते हैं। जो आपके बच्चे की वृध्धी और विकास में सहायता करता है। ये वि तरह से पका कर ही खाएं।